हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है फ्री Stock Market Classes करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे सेक्टर के बारे में जो अभी धीमे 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 करके उसका इंपॉर्टेंस इतना बड़ा होते चला जा रहा है, राइट। मतलब ये इससे रिलेटेड मैंने बहुत बार वीडियो बनाए हैं एंड अभी मैं आज के दिन कुछ प्रूफ भी आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। प्लस उसी के साथ साथ कुछ खबरें भी हम लोग को देखने को मिल रही है एंड इसके चलते जो हमारी डोमेस्टिक लेवल पे इस सेक्टर में काम करने वाली कंपनियां हैं उनके लिए हम लोग कह सकते हैं एक बड़ी अपॉर्चुनिटी शायद से क्रिएट भी हो सकती है। सो कौन से सेक्टर की बात हो रही है, किस चीज़ से रिलेटेड बात हो रही है, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे अगर हम लोग भारत सरकार की बात करें, फिलहाल डिफेंस के ऊपर वो बहुत ही ज़्यादा फोकस बना के यहाँ पे रखे हुए हैं। एंड डिफेंस की बात करें तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे कि टेक्नोलॉजी, अभी जितना एडवांस टेक्नोलॉजी आप लोगों के पास रहेगा उतना ही आप डिफेंस में स्ट्रांग होते चले जाओगे। एंड अगर हम लोग डिफेंस की अगर हम लोग बात करें टेक्नोलॉजी के बारे में तो आप सभी लोगों को पता है नए नए गैजेट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। उसमें से ही एक सबसे बड़ा लेटेस्ट गैजेट हम लोग को कोई देखने को मिल रहा है वो है drone. यस, drone अलग टाइप के देखने को मिल रहे हैं, एक कॉम्बैट ड्रोन्स भी देखने को मिल जाते हैं, एक नॉन कॉम्बैट ड्रोन्स भी रहते हैं। बट डेफिनेटली दोस्तों drone का जो इस्तेमाल है वो अभी डिफेंस में बहुत ही ज़्यादा सीरियस लेवल पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों इसी से रिलेटेड कुछ खबरें भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब आप सभी लोगों ने यहाँ पे सुना ही होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोगों ने पढ़ी ही होगी कि drone से रिलेटेड एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर कंपनी भी हम लोग को देखने को मिल जाती है, एक बहुत ही पॉपुलर drone भी देखने को मिल जाता है, बैरेक्टर, आप सभी लोगों ने ये नाम सुना होगा, टी बी टू करके। हाल ही में ही बहुत ही ज़्यादा ये पॉपुलर हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिला है, राइट। कॉम्बैट से रिलेटेड ये ज़्यादा drone यहाँ पे पॉपुलर है। एंड दोस्तों आप सभी लोगों को पता है ये जो drone है, ये जो drone बनाने वाली कंपनी है, ये टर्की से हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि हाल ही में ही हम लोगों को यहाँ पे जो यूक्रेन वर्सेस रशिया वॉर देखने को यहाँ पे मिल रहा है, उसमें यूक्रेन की अगर हम लोग बात करें बहुत ही ज़्यादा हेल्प की है इस drone ने, राइट। एंड इसके चलते आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि जो जेलेंस्की है, राइट, उन्होंने यहाँ पे इस कंपनी के जो सीईओ है, मतलब ये जो जिस कंपनी ये drone बनाती है उनको स्पेसिफिकली उन्होंने आप यहाँ पे देख सकते हो उनको यहाँ पे ऑनर भी किया है, राइट। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है, इसके चलते सडनली इस drone का इंटरनेशनल लेवल पे मार्केट मतलब हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, डिमांड बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे सबसे बड़ा ऑर्डर की भी अगर हम लोग बात करें, दो दिन पहले यूएई ने यहाँ पे 120 टर्किश Bayraktar T B two drones की यहाँ पे ऑर्डर भी यहाँ पे दे दी है। सो डेफिनेटली दोस्तों drone का इस्तेमाल यहाँ पे बढ़ते ही जा रहा है, इंपॉर्टेंस बढ़ते ही जा रही है। एंड यूक्रेन रशिया वॉर में भी ड्रोन्स ने बहुत बड़ा काम किया है यूक्रेन के साइड से। सो, हर कोई यहाँ पे इस drone को यहाँ पे खरीदना चाहता है। एंड टर्की की बात करें दोस्तों, यूजुअली हम लोगों ने देखा है टर्की वैसे भी एंटी इंडिया ही है, इंडिया के अगेंस्ट बहुत सारी चीज़ें वो यहाँ पे बोलता रहता है यहाँ पे। एंड इसके चलते अगर हम लोग बात करें इंडिया से रिलेटेड, उन्होंने पहले ही यहाँ पे बोल दिया है कि अगर इंडिया ये drone को खरीदना चाहेगा तो हम लोग उनको ये drone देंगे ही नहीं, राइट। हाँ, उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि वो पाकिस्तान को ये drone देंगे करके, बट इंडिया को ये drone यहाँ पे नहीं देंगे। ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिली। हालांकि उन्होंने ऐसा नहीं बताया कि यहाँ पे एंटी इंडिया करके, बट वो अलग-अलग रीजंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो drone से रिलेटेड इंपॉर्टेंस बढ़ते जा रहा है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे देखा जाए तो इंटरनेशनल लेवल पे जो अच्छी कंपनी यहाँ पे काम करती है वही यहाँ पे इंडिया को drone ना देने की यहाँ पे बात कर रही है। सो नो डाउट जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि हमें आत्मनिर्भर भी यहाँ पे बनना पड़ेगा। एंड drone से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो इंडिया में भी काम यहाँ पे जोरों शोरों से शुरू यहाँ पे हो चुका है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड दोस्तों, यहाँ पे अभी हम लोग को drone से रिलेटेड भी काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो डेफिनेटली ऑलरेडी ये तेजस के ऊपर यहाँ पे काम कर ही रहे थे और भी अभी भी उम्मीद है यहाँ पे छः कंट्रीज से रिलेटेड जवाब कभी भी आ सकता है तेजस से रिलेटेड। वो शायद से हमारा एयरक्राफ्ट यहाँ पे जो एल सी ए है वो यहाँ पे कभी भी यहाँ पे खरीद सकते हैं। बट उसी के साथ साथ अभी तेजस के साथ साथ अभी H A L Hindustan Aeronautics Limited drone से रिलेटेड भी यहाँ पे काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। एंड drone की डिमांड इतनी ज़्यादा यहाँ पे बढ़ चुकी है, drone से रिलेटेड जो प्रेडिक्शंस है वो भी हम लोग को इतने ज़बरदस्त यहाँ पे आउट परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिले हैं। मैंने इससे रिलेटेड बीच में वीडियो भी बनाया था कि जो भी यहाँ पे सरकार का आंकड़ा अनुमान आ रहा था कि drone से रिलेटेड इतना इतना यहाँ पे डिमांड हो सकता है, रेवेन्यू जनरेट हो सकता है, उससे double, in fact more than double performance drone sector ने यहाँ पे दिखाया है। एंड इसीलिए पीएलआई स्कीम में भी जो drone के लिए जो हंड्रेड एक सौ बीस करोड़ का प्रावधान रखा गया था वो भी बढ़ाकर पाँच सौ करोड़ का कर दिया, मतलब लगभग चार गुना। सो इससे क्लियर कट समझ में आ जाता है दोस्तों drone का जो इंपॉर्टेंस है आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा मैसिव जगह यहाँ पे लेने वाला है। एंड एज अ इन्वेस्टर आप लोगों ने यही सारी चीज़ें सोचनी होती है, राइट। एंड इसीलिए दोस्तों drone से रिलेटेड अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, बहुत बार मैंने आप लोगों को अलग अलग स्टॉक्स यहाँ पे बताए हैं, बट सबसे पहले जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि जिस कंपनी ने यहाँ पे चौंका है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, आज के दिन साढ़े सात परसेंट हम लोग को रॉकेट की तरह भागते हुए भी देखने को यहाँ पे मिला है। सो ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका था कि नेक्स्ट आईआरसीटीसी जैसा अगर कोई स्टॉक बन सकता है तो एचएल बन सकता है। इसके पीछे का रीजन है कि business समझ में आप लोगों को आना चाहिए। ये पहले से ही business अच्छा कर रहे थे, बट अभी इनके business को मतलब बोलते हैं ना पंख लगने का पूरा पूरा मतलब माहौल बन चुका है। पहले भी ये एयरक्राफ्ट यहाँ पे बनाते थे, बट अभी आत्मनिर्भर भारत का जो नारा लगा है कि भारत के जो सरकार है उन्होंने डिसाइड किया है कि हम लोग बाहर से इंपोर्ट कम करेंगे। सो ऑब्वियसली इंपोर्ट कम करेंगे तो स्वदेशी कंपनीज को बढ़ावा नहीं देंगे तो कैसे चलेगा। एंड एयरफोर्स से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, चाहे फिर वो लाइट कमर्शियल एयरक्राफ्ट भी क्यों ना हो, डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं तेजस बहुत अच्छा करेगा। एंड अभी तो ये drone से रिलेटेड भी बातें देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे बहुत सारे ब्रोकरेजेस अभी इसको री रेटिंग करने जा रहे हैं। सो डेफिनेटली आप यहाँ पे देख सकते हो एच एल ऐसे ही भागते हुए देखने को नहीं मिला। एक साल की बात करें 86% के रिटर्न है। मैक्सिमम अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक लगातार तेजी है। एंड बहुत बार मैंने इससे रिलेटेड वीडियो बना के आप लोगों को बताया भी है, डेफरी कंपनी है। हाँ, रिस्क रहेगा कि ये सरकारी कंपनी ओएफएस कभी भी आ सकता है, वो मुझे नहीं पता कब आएगा नहीं आएगा करके, बट ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो drone से रिलेटेड भी अभी ये कंपनी को आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। देन drone से रिलेटेड और कौन सी company specifically Zen Technologies, yes Zen Tech के ऊपर भी आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो। इसको भी मैंने बहुत बार कवर किया है। एंड ये भी कंपनी का अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे यहाँ पे तो मतलब ये जो बीच में हम लोग को जो तेज़ी देखने को मिली थी बिल्कुल डाउन लेवल पे था 2020 में, एंड बाद में आप देख सकते हैं ये जो रॉकेट की तरह तेज़ी देखने को मिली, इसके पीछे का रीज़न ही यही है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 758% की तेज़ी थी निचले स्तर से यहाँ तक। तो इतना क्यों तेज़ हुआ जेनटेक? तो दोस्तों drone से रिलेटेड अभी हम लोग को सारा डिमांड देखना, अब एंड नो डाउट अभी तक तो हम लोगों को यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं ढंग से शुरुआत भी नहीं हुई है, not even one percent. So no doubt ये मार्केट अगर आने वाले समय में अगर 10% 50% तक जाता है एंड डोमेस्टिक मार्केट प्लेयर के ही खाते में अगर ज़्यादा से ज़्यादा बड़े ऑर्डर्स जाते हैं तो डेफिनेटली ऐसे कंपनियां बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। पर सर अगर देखा गया तो कॉम्बैट से रिलेटेड, जेनटेक से रिलेटेड इतने कुछ एडवांस हम लोग को ड्रोन्स देखने को नहीं मिलते हैं। देखिए जो कंपनी उस सेक्टर में काम करती है वो उस सेक्टर में ज़रूर यहाँ पे उनको एक्स्ट्रा पैसे दिया जाए, राइट, वो ज़रूर वहाँ पे उस चीज़ में यहाँ पे एंटर करेगा ही करेगा। जैसे कि मैंने आप लोगों को बहुत बार यहाँ पे बताया है कि जो कंपनियां पहले बैटरी बनाया करती थी वही लिथियम आयन बैटरी से रिलेटेड भी यहाँ पे अच्छा खासा business कर सकती है। वैसे ही जेन टेक की भी अगर हम लोग बात करें तो डेफिनेटली आने वाले समय में, अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है, मैं क्लियर कट कहना चाहूँगा, बट आने वाले समय में यहाँ पे ज़रूर इनको भी डिफेंस से रिलेटेड बड़े बड़े ऑर्डर्स भी मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। अभी तक देखा गया drone इंडिया बाहर से जो देश है उनसे ही हम लोग खरीदते हैं, इंपोर्ट करवाते हैं, बट जल्दी एक ऐसा समय आएगा कि इंडिया यहाँ पे drone के ऊपर भी स्वदेशी कंपनी को ही ज़्यादा प्रेफरेंस देगा, तब जेनटेक जैसी कंपनियां ये 200 पे नहीं शायद से 2000 पे भी हो सकती है। पर अगेन कहना चाहूँगा इस कंपनी के फाइनेंशियल्स इतने स्ट्रांग नहीं है। ये सारी चीज़ें अगर आप business के ऊपर भरोसा रखते हो, मैंने बीच में एग्जांपल भी दिया था कि ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक ये कंपनी 2003 से business कर रही है इलेक्ट्रिक बसेस का, बट उसकी जो तेज़ी है 2020 के बाद ही हज़ार परसेंट कैसे बना, क्योंकि डिमांड अभी देखने को मिला। तो वैसे ही अगर आप drone सेक्टर के ऊपर भरोसा रखते हो तो इन कंपनीज को फोकस में रख सकते हो। Paras defence and space technologies, इसके ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो। ये सारी कंपनी में जो हम लोग को एक पॉजिटिविटी बनती हुई देखने को मिल रही है, इसके पीछे का रीजन ही यही है कि आत्मनिर्भर भारत से रिलेटेड नारा ऑलरेडी लग चुका है। एंड डिफेंस में अगर इन कंपनीज को बड़े-बड़े एक्सपोजर अगर मिलना स्टार्ट हो गए तो ये कंपनियां बहुत ही तेज़ी से आगे यहाँ पे बढ़ सकती है। एच एल से रिलेटेड ऑलरेडी मैं बात यहाँ पे कर चुका हूँ। आज के दिन जिस प्रकार से वो भागा है साढ़े सात परसेंट आप देख सकते हो, राइट, एक सरकारी कंपनी, राइट, तो business अच्छा होना चाहिए। मैं यही प्रे करूंगा कि सरकार ने इस कंपनी की वाट लगानी नहीं चाहिए, राइट, क्योंकि आईआरसीटीसी भी बहुत सुंदर कंपनी है, बट सरकार बीच में डिसीजन लेता है, बाद में विड्रॉ कर लेता है, राइट। तो अगर ऐसा यहाँ पे भी कर लिया तो फिर मतलब बोलते हैं ना, लिटरली मैं भी पर्सनली डिसअपॉइंट हो जाऊंगा। अगर सरकार यहाँ पे कोई भी इंटरवेंशन यहाँ पे नहीं करता है, मतलब अननेसेसरली कोई गड़बड़ नहीं करता है, तो ये कंपनी बहुत आगे बढ़ने वाली है, क्योंकि ये कंप्लीटली मोनोपोली business है।
तो ये बात भी आप लोगों को पता होना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें, हाँ, रतन इंडिया एंटरप्राइज लिमिटेड, ये भी drone से रिलेटेड काम करता है। अभी ये पचास रुपये का SHARE है, इसलिए बहुत सारे लोग इसको कंसिडर करने जाते हैं। अगेन गलत बात है, प्राइस देखकर अगर आप चीज़ों को डिटरमाइन करने जाओगे तो बहुत ही गलत रहेगा। अगर आपको देखना ही है तो business देखना यहाँ पे आना चाहिए। तो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, drone सेक्टर से रिलेटेड भारी देश जो है इंडिया को यहाँ पे नकार रहे, एक्स वाई जी और भी कुछ रीज़न हो सकता है, बट अगर हम लोग आत्मनिर्भर बनने जाएंगे तो इन कंपनी से रिलेटेड आने वाले समय में दोस्तों आप लोगों को धमाका देखने को मिलेगा। और ये सेक्टर पहले नहीं था, अभी ये चीज़ें चेंज होती रहती है। एज ए इन्वेस्टर मैंने आप लोगों को बताया है बहुत बार कि आजू बाजू क्या हो रहा है, वो आपका ऑब्जर्वेशन बहुत सॉलिड होना चाहिए एंड उसके हिसाब से आप डिसीजन यहाँ पे ले सकते हो। नो डाउट एक बहुत ही अच्छा सवाल भी पूछा जाता है कि यहाँ पे सर हमें डर लगता है। देखिए डर तो सबको लगता है, मुझे भी लगता है कि पैसा डूब सकता है। तो डर को कॉन्कर करने का बेस्ट एग्जांपल क्या होता है, मैंने बताया आपको कि पाँच SHARE खरीदो, पाँच SHARE में क्या फ़र्क पड़ता है, इतना तो रिस्क ले सकते हैं, हज़ार रुपया, राइट। देखिए आपके नॉलेज की वैल्यू होनी चाहिए। कल अगर ये स्टॉक आपके आंखों के सामने भागा तो ऐसा लगेगा कि नॉलेज तो थी, सब कुछ था, बट प्रैक्टिकली कर ही नहीं पाया, राइट। तो ऐसा आप लोगों ने ये सारी चीज़ प्रैक्टिकली भी करने चाहिए। चलो एक SHARE खरीदो, बट आपके खुद के दिमाग के हिसाब से। एच एल की भी बात करूँ तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कोई लाखों करोड़ों रुपया नहीं लगाया है, बट मिनिमम अमाउंट लगाया एंड बहुत सुकून मिलता है जब आपका नॉलेज सही जाता है। गलत भी जाओगे तो गलत जाएंगे तो इंप्रूव करेंगे। तो ये चीज़ जब तक आप लोग नहीं करते हो तब तक आप इंप्रूव नहीं हो सकते। एंड जिस दिन करना शुरू, आपको ये आने वाले कुछ चार पाँच साल के बाद रिजल्ट मिल जाएंगे कि आपका जो प्रेडिक्शन है वो कितना सही यहाँ पे जाने लगा है। सो आशा करता हूँ दोस्तों सारी बातें यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। चाहे भले बाहरी देश हम लोगों को यहाँ पे drone से रिलेटेड प्रॉपरली मदद ना करे, तो तभी जाके ये डोमेस्टिक लेवल की कंपनीज को और भी ज़्यादा इंकरेजमेंट मिलेगी, बढ़ावा मिलेगा और हमारे SHARE का प्राइस भी बढ़ेगा और अच्छा खासा रिटर्न भी मिल सकता है। सो ज़रूर इन चीज़ों को स्टडी करना, ब्लाइंडली कॉपी मत कर लेना। जैसे मैंने कहा कि हर जगह पे रिवॉर्ड भी है तो रिस्क भी है, तो उस वो भी सारी चीज़ें आप लोगों ने समझ में आनी चाहिए। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।